किसी भी API बेस्ड ऐप को बनाने के लिए आपको उन सॉफ्टवेयर्स या उन मॉडल्स की api कीज चाहिए होती हैं। फॉर एग्जांपल इस वक्त दो मशहूर ज़माना आपकी वेबसाइट्स हैं जिसमें एक OpenAI है जिनका चैट जीपीटी बड़ा मशहूर हुआ है, second is Hugging Face which is a gold mine for machine learning engineers. इन दोनों की api कीज कैसे बनाई जाती है मैं आपको वो दिखाता हूँ, जस्ट गिव मी वन सेकेंड। और, uh, let me सी मेरा जो, हाँ ये वाला ब्राउजर है, ठीक है। यहाँ पे Hugging Face के ऊपर आप सिंपली जाएं उनकी वेबसाइट पे। वेबसाइट पे जाने के बाद फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे गूगल पे जाएं, गूगल पे जाके लिखें Hugging, sorry, Hugging Face। Hugging Face पे जाके यहाँ पे आप क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आप जो अपना साइन अप बनाया, अगर आपका नहीं बना हुआ तो साइन अप बना लें। यहाँ पे जाएं और यहाँ पे सेटिंग में चले जाएं। इसकी सेटिंग्स में जाने के बाद आपके पास एक्सेस टोकन्स पड़े होंगे। यहाँ पे ये एक्सेस टोकन यहाँ पे मिल जाएगा आपको। यहाँ पे न्यू टोकन जनरेट करें। फॉर एग्जांपल इस टोकन को मैं नाम दे देता हूँ AI ka chilla, और इसको मैंने राइट करके बना लिया जनरेट टोकन। तो ये मेरे पास AI के चिल्ले का टोकन बन गया। I can show you this one like this. ये टोकन आपका सीक्रेट है, यानी कि जो कोई भी इस टोकन को यूज करके कोई सॉफ्टवेयर बनाएगा या यूज करेगा वो यही समझे कि दुनिया को ये पता है आप कर रहे हैं, क्योंकि आपके नाम से की बनी है। समझ आई बात की? तो हमेशा मैं क्या करता हूँ, जो पब्लिक की होती है मैं उसे फौरन से डिलीट कर देता हूँ दिखाने के बाद, ताकि आप में से कोई, वो कहते हैं ना, डूड होशियार ना बने या डेढ़ होशियार ना बने, वो चेक करके ये ना कोई उसकी की पकड़ो, हमने अपनी क्या बनानी, भाई परेशान मत हो, ये सारी चीजें खेली हुई हैं। सो I know that कि कैसे इसको मैनेज करना है। Second one is OpenAI. आप OpenAI यहाँ पे जाएं, OpenAI API लिखें, गूगल में लिखना गूगल में लिख दें, go like this OpenAI API। यहाँ पे जाने के बाद इस पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद अगर आपका अकाउंट बना है that's great, नहीं बना तो साइन अप करें। मेरा अकाउंट बना है, मैं लॉगिन पे जाता हूँ और ऑटोमेटिकली मैं लॉग्ड इन हूँ, लेकिन मैंने सिक्योरिटी लगाई हुई है, you know, for safety purposes. और उसमें मैं अपनी, अ, जो की है वो ऐड करता हूँ, अपना जो वन टाइम कोड है तो वो ऐड करने के बाद मेरे पास आ जाएगा। बट आपको अक्सर औकात ज़रूरत नहीं पड़ती अगर आपने ये वन टाइम कोड नहीं लगाया हुआ। मैंने लगाया हुआ तो इस वजह से मुझे ज़रूरत पड़ रही है, because I have something very special going on this one, और ये मेरा प्लस का अकाउंट है। और यहाँ पे api पे क्लिक करना है आपने। api पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे पर्सनल में जाएंगे। पर्सनल में जाने के बाद व्यू api की, ये आपके सामने इस तरीके से api कीज आ जाएंगी, ठीक है। यहाँ पे आपने क्रिएट करनी है न्यू AI ka chilla, क्रिएट न्यू की, यहां से आपने पहले कॉपी कर लेनी, बाद में ये कॉपी करने की इजाजत नहीं देता, और इसको कॉपी करके कहीं पे सेव कर लें, ठीक है। क्योंकि मैंने अभी आपको दिखा दी है तो इस वजह से मैं इसे डिलीट कर रहा हूँ, और आपने भी किसी को ये कीज नहीं देनी, ये आपके अकाउंट की कीज हैं, यानी कि अगर कोई यूज करता है तो वो असल में आप ही यूज कर रहे हैं, and it can make some kind of issues for you guys, ठीक है। अगर आपके पास कुछ भी एक्सेसिबल नहीं है इसमें से तो आप दोबारा से ये कीज बनाएं and it will be helpful for you. मैं यहाँ पे ये रिकॉर्डिंग को स्टॉप करता हूँ और ये दो कीज बहुत ज़रूरी है हमारे अगले लेक्चर के लिए।